बहु बनी ड्राइवर मंजित की शादी रोहन से होती है रोहन को नशे के बुरी लत लगी होती है एक दिन अरे मा, मेरा एक सड का शरिर काम नहीं कर रहा है मैं आज खेतों मैं कैसे जाऊंगा अरे बेटा, ऐसा ना बूल तेरे पापा के जाने के बाद से तू ही घर चलाने का सहारा है मैं डॉक्टर को बुला लाती हूँ देखिये बेटा जी रोहन के शरिर के एक साइड में लखवा है अब वो कभी ट्रक्टर नहीं चला पाएगा घर में मनहूसियत का माहुल हो जाता है लीजे मां जी रोटी खा लीजिए अरे बेटा मुझे तो भविषय की चिंता हो रही है मेरा एक ही बेटा है और वो भी मां जी आप चिंता न करे जब तक ये बिमार है मैं खेत जाकर काम कर लिया करूंगी वैसे भी नशे के कारण इनका शरिर काफी कमजोर हो गया है अगले दिन मन्जीत खेत में जाकर काम कर शाम को घर लोटती है यले बेटा पानी पी ले कैसा रहा काम का पहला दिन मां जी काम तो ठीक है लेकिन मैं अगर ट्रेक्टर चलाना सीख लूना तो काम और भी आसान हो जाएगा अरे बेटा दुनिया क्या कहेगी कि और रतों कर ट्रेक्टर चला रही है मां जी यह तो हम दुनिया देख ले यह अपना घर कोई बात नहीं जब यह ठीक हो जाएगे तो सब ठीक हो जाएगा अरे बहू जरा बाहर तो आना जी माजी बहु तेरे मामा जी आये हैं तुने बुलाया था ना हाँ माजी वो मामा जी ना आज से मुझे ट्रेक्टर चलाना सीखती है वो मन लगा कर खेतों में काम करती है और एक दिन माजी पता है इस बार पूरे गाओं में सबसे ज्यादा फसल का उत्पादन हमारे खेतों में हुआ है इस साल दो खुब पैसे आएंगे हाँ सास खुश नहीं होती है वो चुप चाप वहाँ से जाने लगती है तभी मन जी उसे रोक लेती है क्या हुआ माजी आपको खुशी नहीं हुई बेटा आज डाक्टर साब बोल रहे थे कि रोहन के ठीक होने के लिए पाँच लाख रोपै की जरुरत है समझ नहीं आ रहा क्या करूँ मनजीत शान्थ हो जाती है अगले दिन सास मनजीत के पास आती है बेटा ये मेरे गहने है इसे अपने गहनों के साथ जोड कर सुनार को दिया जितने पैसे हो लिया डाक्टर को आज ही देने है मनजीत अपने गहने और सास के गहनों को लेकर दुकान में बेच कर पैसे लेकर घर आ जाती है मा जी सिर्फ तीन लाख रुपे का ही इंतिजाम हो पाया है बाकी के पैसे कैसे आएंगे बेटा अब तो एक ही चारा है हमें जमीन भी बेचनी पड़ेगी मा खेत बेच देंगी तो खाएंगी क्या अरे बेटा कोई दूसरा चारा भी तो नहीं है रोहन ठीक हो जाए तो वो मेहनत करके इससे भी बड़ी जमीन ले लेगा सास बहु मिलकर खेत भी बेच देते हैं अब पूरे पैसे लेकर सास डॉक्टर की पास जाती है डाक्टर साब ये लीजे सारे पैसे बस किसी तरह मेरे बेटे को ठीक कर दीजे आपका बेटा ठीक तो हो जाएगा लेकिन छे महीने का समय लगेगा सास बहु सोच में पढ़ जाते हैं कि अब तो कोई जरिया भी नहीं रहा जहां से उन लोगों को कमाई हो अब कमाएंगे नहीं तो खाएंगी क्या मा जी मेरे माता पिता ने लड़की होने के कारण मुझे ज्यादा पढ़ाया लिखाया नहीं लेकिन ट्रेक्टर चलाना सीख कर मैं कुछ काम करने के लायक तो हो ही गई हूँ अरे बेटा ट्रेक्टर अब कहा चलाएगी खेत तो बिग गए है मा जी मैं किसी और की खेतों में दिहाडी में काम कर लूँगी कुछ तो पैसे आएंगे ही न ये कहकर मंजित काम करना शुरू कर देती है जैसे तैसे उन पैसों से गुजारा चल ही रहा था मा जी पास के अस्पताल से मुझे नौकरी के लिए आफर आया है पैसे भी ये चार गुना ज्यादा मिलेंगे और अब खाने पीने दवाई के साथ हम कुछ पैसे भविशे के लिए भी जोड़ पाएंगे लेकिन काम क्या है बहू? मा जी मुझे अस्पताल की एम्बूलन्स चलानी है अरे तू तो मेरी बहू नहीं बेटा है बेटा जरूर जा बेटा और हाँ तूने पूरे गाउं में एक मिसाल कायम कर दिया कि हर काम हर कोई कर सकता है उनके लिए लड़की या लड़का होने की कोई जरूरत नहीं मन जीत मन लगा कर काम करना शुरू करतीती है आदा खुशाल जिन्दगी जीने लगते हैं।